तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। एक दिसंबर है आज, देख लेते हैं एक दिसंबर के दिन क्या प्रमुख घटनाएं हुई देश और दुनिया के इतिहास में। एक दिसंबर के दिन सन उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन जंग में अहम भूमिका निभाने वाले परमवीर चक्र विजेता मेजर शैतान सिंह जी का जन्म हुआ था। ये बहुत ही बहादुर सिपाही थे जिन्होंने भारत और चीन जंग के दौरान परमवीर चक्र पाया था। सन उन्नीस सौ तिरसठ में नागालैंड का स्थापना हुआ था एक दिसंबर के दिन, और साथ ही साथ सोलहवां राज्य बना था भारत के अंदर। सन उन्नीस सौ बासठ पैंसठ में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बीएसएफ की स्थापना हुई थी। सन उन्नीस सौ तिहत्तर में इजराइल के संस्थापक और पहले प्रधानमंत्री डेविड बेन गुरियन की अस्सी साल सत्तासी वर्ष की उम्र में मौत हो गई थी। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में एड्स जागरूकता दिवस की शुरुआत हुई थी। एक दिसंबर के दिन एड्स जागरूकता दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे से। तो भाई देख लेते हैं आज के दिन नागालैंड का स्थापना दिवस, तो उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। नागालैंड का स्थापना दिवस एक दिसंबर के दिन मनाया जाता है। नागालैंड एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को भारतीय संघ का सोलहवां राज्य बना था। स्वतंत्रता के पश्चात उन्नीस सौ सत्तावन में यह क्षेत्र केंद्र शासित प्रदेश बन गया था। भारत की आज़ादी के बाद इसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था और साथ ही साथ असम के राज्यपाल द्वारा इसका प्रशासन देखा जाने लगा था। असम का जो राज्यपाल था वह इसके प्रशासन को देखा करता था। यह नागा हिल्स तुएनसांग क्षेत्र कहलाता था। यह प्रशासन नागरिकों की उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा और यहाँ पर असंतोष लगातार पनपने लगा था, क्योंकि भाई यहाँ पर इसको आज़ादी मिलने के बाद, भारत को आज़ादी मिलने के बाद इसको एक स्वतंत्र राज, स्वतंत्र राज्य जो है वो घोषित नहीं किया गया था। केंद्र शासित प्रदेश तो था ही, साथ ही साथ में असम का जो राज्यपाल था, मतलब असम की जो गवर्नेंस थी वो उसको देखा करती थी। इसको लेकर यहाँ के जो लोकल लोग थे, जो नागरिक थे, उनको यह प्रशासन रास नहीं आया। उन्होंने विद्रोह करना चालू कर दिया और लगातार इसमें असंतोष फैलने लगा, विरोध होने लगे। इसको देखते हुए फाइनली 1961 में इसका नाम बदलकर नागालैंड रख दिया गया और इसे भारतीय संघ के राज्य का दर्जा भी दिया गया, और जिसका विधिवत उद्घाटन जो है वो एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को हुआ था।
इसकी राजधानी कोहिमा है, ये आप जानते ही होंगे, और इसे पूरब का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। पूर्व दिशा का या, या हम बोल सकते हैं ईस्ट का स्विट्जरलैंड भी बोला जाता है इस देश, इस राज्य को, क्योंकि ये बहुत ही सुंदर है और चारों तरफ से पहाड़ों से घिरा हुआ है और लगातार यहाँ पे बारिश भी हुआ करती है। तो ये जो इस जगह का जो मौसम है बहुत ही अच्छा रहता है, इसलिए इस जगह को पूर्व का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। तो यहाँ पे अब देख लेते हैं इसका जो सील है या बोल सकते हैं चिन्ह जो है नागालैंड का, unity, unity government of Nagaland. इनका जो राष्ट्र राजकीय जो पशु है वो है मिथुन, या फिर उसको हम बोल सकते हैं एक भैंसा जैसा है, इसको मिथुन बोला जाता है, मिथुन, मिथुन। तो दोस्तों ये तो हमने देख लिया नागालैंड के बारे में। अब बीएसएफ के बारे में भी देख लेते हैं, क्योंकि इसका भी स्थापना दिवस है आज ही के दिन। सीमा सुरक्षा बल जिसको बीएसएफ बोला जाता है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, भारत की सीमा की रक्षा करता है और यह एक अर्धसैनिक बल है जिसकी स्थापना 1 दिसंबर 1965 में शांति के समय हुई थी। भारत की सीमा की रक्षा और अंतर्राष्ट्रीय अपराध को रोकने के लिए की गई थी। यह जो केंद्र है, यह जो बल है, केंद्र सरकार की गृह मंत्रालय के नियंत्रण के अंतर्गत आता है। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो फोर्स है बीएसएफ जो है वो केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय द्वारा संचालित किया जाता है, रक्षा मंत्रालय द्वारा संचालित नहीं किया जाता है, गृह मंत्रालय के द्वारा संचालित किया जाता है। ध्यान रखिएगा, क्योंकि बाकी जो आर्मी है हमारी वह किससे देखी जाती है, रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आती है, परंतु जो बीएसएफ है वह गृह मंत्रालय के अंतर्गत आती है, गृह मंत्रालय इसको कंट्रोल करता है। बांग्लादेश की आज़ादी में सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ की अहम भूमिका रही है। चलिए अब इसके बारे में जानते हैं कि इनके गठन, इसका गठन किसने किया था। के एफ रुस्तम जी के कुशल नेतृत्व में सीमा सुरक्षा बल का गठन किया गया था। तो यहाँ पे हमको एक काम की चीज क्या मिल गई कि इन बीएसएफ की स्थापना किसने की थी, के एस रुस्तम जी ने की थी, के एफ रुस्तम जी। तो दोस्तों ये तो हमने देख लिया नागालैंड की स्थापना दिवस के बारे में हमने जानकारी ले ली और साथ ही साथ में हमने बीएसएफ के बारे में भी कुछ जानकारी देख ली। अब वापस आ जाते हैं अपने Current Affairs Quiz की तरफ। तो क्वेश्चन है यहाँ पर, कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय सेना के नए चीफ ऑफ सॉरी नए इंजीनियर इन चीफ बनाए गए हैं? ऑप्शन आपके पास मिथुन दास, शुभेंदु दास, हरपाल सिंह या फिर पुरुषोत्तम चौधरी। चलिए इसका आंसर कमेंट में दीजिए। दोस्तों आपसे मेरा निवेदन है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, जिससे आपको आने वाले समय में नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहेंगे, क्योंकि जो हमारी क्लास है लगातार सुबह छः बजे रहती है और आपसे निवेदन है, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करिए, जिससे आपको मैं आपको और भी अच्छी अच्छी चीज़ें जो है जानकारियाँ देता चलूँगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय सेना के नए इंजीनियर इन चीफ से नियुक्त किए गए हैं? चलिए इसका आंसर है हरपाल सिंह। हरपाल सिंह जी को भारतीय सेना के नए इंजीनियर इन चीफ से नवाजा गया है। यह है हरपाल सिंह। लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह को अब सेना के इंजीनियर इन चीफ का जिम्मा दिया गया है, सौंपा गया है। सितंबर माह में मनाली में जिस अटल सुरंग का उद्घाटन किया था प्रधानमंत्री मोदी जी ने, मोदी जी ने अटल सुरंग, अटल सुरंग का उद्घाटन किया था। सबसे बड़ी सुरंग कहलाई, कहली, कहलाई जाती है ये, इसका उद्घाटन किया था। और इसके आर्किटेक्चर जो थे, जो मेन पूरा देख रेख किसने किया था, लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह ने किया था। इसके बाद ही इनको एक योद्धा के तौर पर देखा जाने लगा है। यह वर्तमान में सीमा सड़क संगठन के महानिदेशक हैं और 1 दिसंबर को अपनी नई नियुक्ति करेंगे। तो इनकी जो नियुक्ति है आज ही के दिन से चालू होगी, आज से ही इनकी पोस्टिंग चालू होनी है, एक दिसंबर, एक दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेम्स वॉल्सन जिनका निधन हाल ही में हुआ है, ये किस निकाय के पूर्व राष्ट्रपति थे? आपको बताना है कि जेम्स वॉल्फसन किस क्षेत्र से संबंध रखते थे, किस क्षेत्र के किस निकाय के राष्ट्रपति थे, अध्यक्ष थे। ऑप्शन है आपके पास संयुक्त राष्ट्र, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक या फिर विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ। चलिए चलिए इसका आंसर है विश्व बैंक। विश्व बैंक के पूर्व अध्यक्ष थे, पूर्व राष्ट्रपति भी इनको बोल सकते हैं, जेम्स वॉल्सन। कुछ जानकारी देख लेते हैं। ऑस्ट्रेलियाई अमेरिकी वकील, इन्वेस्टमेंट बैंकर और अर्थशास्त्री जेम्स वॉल्सन। तो यहाँ पे ये तीन चीजें, तीन, तीन इनमें प्रॉपर्टियां थी। नंबर एक तो ये हो गया, ये एडवोकेट थे, वकील थे, इन्वेस्टमेंट बैंकर थे, अर्थशास्त्री भी थे, जिन्होंने 10 साल के लिए विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में काम भी किया है। इनका निधन हो गया है, ये 86 वर्ष के थे। वॉल्सन ने 1995 से 2005 तक विश्व बैंक समूह के नौवें अध्यक्ष के रूप में काम किया है। तो हमको यहाँ पे एक काम की चीज मिल गई कि उन्नीस सौ पंचानवे से लेके उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर 2005 तक ये विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में इन्होंने काम किया है, नौवें अध्यक्ष के रूप में काम किया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राज मंत्रालय ने, राजमार्ग मंत्रालय ने हाल ही में उत्तर प्रदेश में कितने राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना के लिए लगभग सात हजार चार सौ सतहत्तर करोड़ रुपए की योजनाओं का शिलान्यास किया है? और आपको एक और चीज आपको साथ में बता दूं कि राजमार्ग मंत्री जो है वो कौन है? नितिन गडकरी जी हैं। आपको बताना है इन्होंने हाल ही में उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना को लेकर सात हजार चार सौ सतहत्तर करोड़ रुपए की योजना का शिलान्यास किया। आपको बताना है कितनी योजनाएं थी ये। ऑप्शन है आपके पास पंद्रह, सोलह, सत्रह या फिर अट्ठारह। चलिए इसका आंसर है सोलह। सोलह परियोजनाओं का उद्घाटन किया है नितिन गडकरी जी ने, जो कि लगभग सात हजार चार सौ सतहत्तर करोड़ रुपए की थी। सोलह राष्ट्रीय परियोजनाएं जो हैं इनकी आधारशिला रखी है नितिन गडकरी जी ने, केंद्रीय सड़क एवं परिवहन राजमार्ग मंत्रालय मंत्री ने। भारतीय राष्ट्रीय टीम फीफा रैंकिंग में कौन से स्थान पर आ गई है? ये आप देख सकते हैं भारत का फुटबॉल का चिन्ह है, लोगो है भारतीय राष्ट्रीय टीम का। आपको बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय टीम, इंडियन फुटबॉल टीम जो है फीफा की रैंकिंग में कौन से स्थान पर आ गई? ऑप्शन है एक सौ एक, एक सौ छह, एक सौ आठ या फिर एक सौ चार। चलिए इसका आंसर है एक सौ चार। भारतीय राष्ट्रीय टीम फीफा की नवीनतम रैंकिंग में रैंकिंग में एक सौ चारवें स्थान पर आ गई, एक सौ चार स्थान पर आ गई है। अक्टूबर दो हज़ार बीस में इसकी रैंकिंग जो थी एक सौ आठ पर थी। तो यहाँ पे हमारी जो रैंकिंग है चार अंक सुधर गई है, एक सौ आठ से हम एक सौ चार आ गए हैं। फेडरेशन इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन, जिसको फीफा बोला जाता है, जिसे आमतौर पर फीफा के नाम से भी जाना जाता है, फुटबॉल का अंतर्राष्ट्रीय नियंत्रक निकाय है। यह पूरे जैसे हमारे क्रिकेट में आईसीसी होता है, वैसे ही फेडरेशन इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन जो होता है वो फुटबॉल के अंतर्राष्ट्रीय मैचों को नियंत्रित करता है पूरे देश, पूरे वर्ल्ड में, जिसका मुख्यालय जो है वो ज्यूरिख में है, स्विट्जरलैंड, और इसके वर्तमान अध्यक्ष गियानी इन्फेनाटिया हैं। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री Indian climate change knowledge portal का इन्होंने लॉन्च किया। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री का आपको नाम बताना है। चलिए क्वेश्चन है यहाँ पे, फिर से इसको समझिए। पर्यावरण, वन एवं जलवायु मंत्री, जलवायु परिवर्तन मंत्री ने India climate change knowledge portal का लॉन्च किया है। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री का आपको नाम बताना है। ऑप्शन है आपके पास रमेश पोखरियाल निशंक, सुब्रमण्यम जयशंकर, प्रकाश जावड़ेकर या फिर नरेंद्र सिंह तोमर।
चलिए इसका आंसर है प्रकाश जावड़ेकर जी। प्रकाश जावड़ेकर जी हैं, ये पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री हैं। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने भारत जलवायु परिवर्तन ज्ञान पोर्टल लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य क्या है? यह पोर्टल जो है नागरिकों को जलवायु परिवर्तन के मुद्दों से निपटने के लिए राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दोनों स्तरों पर उठाए जाने वाले सभी प्रमुख कदमों के बारे में नागरिकों के बीच में ज्ञान की प्रसार की मदद करेगा। ये बताएगा कि हमको कैसे जलवायु परिवर्तन के मुद्दे जो हैं, कैसे हम उसके बारे में जान देंगे, कैसे इसके बारे में हम इसको जागरूकता फैलाएंगे और कैसे हमको इसको फाइट करना है, जो अभी हमारे साथ ग्लोबल वार्मिंग की जो सबसे बड़ी समस्या चल रही है, इसको लेकर हमको कैसे आगे बढ़ना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने आर्कटिक में एक ट्रिस्कॉन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? आर्कटिक में किया है। ऑप्शन है रूस, चीन, जापान या फिर यूएसए। चलिए इसकी इसका आंसर दीजिए कमेंट में क्या रहने वाला है। निम्नलिखित में से किस देश ने आर्कटिक में एक ट्रिस्कॉन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? चलिए इसका आंसर है रूस। रूस ने आर्कटिक में अपनी ट्रिस्कॉन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। इस मिसाइल को व्हाइट आर्क रूसी आर्कटिक में एडमिरल गोर्शकोव फ्रिगेट ने 450 किलोमीटर की दूर 450 किलोमीटर दूर मैक 8 से अधिक गति पर बॉट सागर में लॉन्च किया था। निम्नलिखित में से किस कंपनी निर्माण कंपनी को बुलेट ट्रेन परियोजना का हिस्सा बनाने के लिए 7000 करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है? चलिए इसका आंसर दीजिए कमेंट में। किस कंपनी को बुलेट ट्रेन परियोजना का हिस्सा बनने के लिए 7000 करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है? Larsen Toubro, Tata project, Reliance construction या फिर आदित्य बिरला ग्रुप। चलिए इसका आंसर है L and T, Larsen and Toubro group इसको बोला जाता है। इंफ्रास्ट्रक्चर प्रमुख Larsen and Toubro L and T जिसको बोला जाता है, ने Mumbai Ahmedabad high speed rail का एक हिस्सा बनने के लिए 7000 करोड़ रुपए से अधिक का ऑर्डर हासिल किया है, जिससे बुलेट ट्रेन परियोजना के रूप में भी जाना जाता है। बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट को आधिकारिक रूप से Mumbai Ahmedabad high speed railway project MAHSR कहा जाता है। ये भारत और जापान का ज्वाइंट वेंचर भी है। किस बैंक ने हाल ही में एसएमई और स्टार्टअप समर्थन करने के लिए इन्वेंटिप्योर पेन्योर चैम्बर ऑफ कॉमर्स जिसको बोला जाता है आईसीसीआई एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। चलिए आपको बताना है कौन सा बैंक है जिसने आईसीसीआई के साथ में समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। ऑप्शन है SBI, आईडीबीआई, एचडीएफसी या फिर आईसीआईसीआई। चलिए इसका आंसर है एचडीएफसी। एचडीएफसी बैंक ने एसएमई और स्टार्टअप का समर्थन करने के लिए Entrepreneur Chamber of Commerce and Industries ICCI के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस एसोसिएशन के माध्यम से आईसी आईसीसीआई एचडीएफसी बैंक से अंतर्वित्तीय और अन्य सुविधाओं के सुविधाओं की सुविधा के लिए विभिन्न स्टार्टअप को संलग्न नामांकन एवं समर्थन प्रदान करेगा। आईसीसी और सॉरी आईसीसीआई और एचडीएफसी बैंक संयुक्त रूप से विभिन्न नेटवर्किंग गतिविधियों, अवेयरनेस कैंप और इंटरैक्टिव सेशन बिजनेस इवेंट का आयोजन करते हैं। निम्नलिखित में से किस लग्जरी ऑटोमोबाइल निर्माता को SBI के एचएनआई ग्राहक तक पहुंच दी गई है? इसका लोगो मैंने आपको बता दिया है, पहचानिए इसको। आपको बताना है कि किस ऑटोमोबाइल कंपनी निर्माता कंपनी, लग्जरी ऑटोमोबाइल निर्माता कंपनी को SBI के एचएनआई ग्राहक तक पहुंच दी गई है। एचएनआई क्या है ये भी आपको पता रहना चाहिए, क्या है मैं आपको बताऊंगा। ऑप्शन है आपका कैडलेस, मर्सिडीज बेंज, जगुआर, बीएमडब्ल्यू। चलिए इसका आंसर है मर्सिडीज। मर्सिडीज बेंज ने भारतीय स्टेट बैंक के साथ हाथ मिलाया है, जिसके बाद high net worth individual HNI, कहने का मतलब ये है कि जिनकी नेटवर्थ बहुत हाई है, पैसे वाले हैं बहुत, इनकी जो इनकम है बहुत ज़्यादा है, उनकी बात कर रहे हैं, उन ग्राहकों को वित्तीय लाभ देने की पेशकश की गई है। यहाँ पर SBI और एचएनआई को पहुंच, सॉरी SBI के द्वारा एचएनआई ग्राहकों को पहुंच देने के लिए मर्सिडीज के साथ में यहाँ पे दोनों की आ, मीटिंग हुई है और दोनों ने यहाँ पे समझौता किया है। यह सहयोग जो है भारतीय स्टेट बैंक के high net worth individuals HNI ग्राहक आधार के लिए लग्जरी ऑटोमोबाइल निर्माता एक्सेस प्रदान करेगा और साथ ही साथ में उनको लोन देने के लिए यहाँ पे ये आसानी से कर सकती है। ये जो लोन होगा योनो ऐप से होगा। योनो ऐप जो है स्टेट बैंक का, SBI का जो योनो ऐप है, इसके थ्रू ये डायरेक्ट लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं मर्सिडीज के लिए। इस सहयोग में पाँच वर्ष तक के कार्यकाल वाले ऋणों पर ब्याज की आकर्षक दर और कार्य शुल्क प्रोसेसिंग पर वित्तीय लाभ मिलने के भी शामिल है यहाँ पर। चलिए ये तो हमने देख लिए आज के Current Affairs Quiz देख लिए। अब कुछ आर्टिकल्स भी देख लेते हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि इसी से ही हमारे बनने वाले हैं क्या Quiz.
ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए आईडी कार्ड और और प्रमाण पत्र जारी करने के लिए नेशनल पोर्टल शुरू किया गया है। केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं आधिकारिक मंत्री थावरचंद गहलोत, चलिए काम की चीज हमको मिल गई यहाँ पे कि केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं आधिकारिक आधिकारिकता मंत्री जो है थावरचंद गहलोत जी हैं। इन्होंने 25 नवंबर सन 2020 को ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए एक राष्ट्रीय पोर्टल और ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए एक आश्रय गृह गरिमा गृह का आभासी उद्घाटन किया। इसका उद्देश्य क्या है? ट्रांसजेंडर व्यक्ति जो हैं ऑनलाइन प्रमाण पत्र और पहचान पत्र के लिए आवेदन करने के लिए किसी नेशनल के लिए इस नेशनल पोर्टल का उपयोग कर सकेंगे। सभी आवेदक बिना किसी प्रत्यक्ष संपर्क के और किसी भी कार्यालय का दौरा किए बिना अपने आईडी कार्ड प्राप्त कर सकेंगे। केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्रालय ने तेरह आश्रय गृह स्थापित करने के लिए दस शहरों की पहचान करी है, जो कि देश भर में ट्रांसजेंडर व्यक्तियों की स्थिति में सुधार लाने के लिए कि पहला कदम होगा भारत सरकार की तरफ से। इन दस चयनित शहरों में नई दिल्ली, मुंबई, पटना, चेन्नई, रायपुर, कोलकाता, वडोदरा, भुवनेश्वर, जयपुर और मणिपुर भी शामिल हैं। कोविडशील्ड कोविडशील्ड जुलाई 2021 तक वैक्सीन की 300 से 400 मिलियन खुराक खरीद सकती है सरकार। सरकार यहाँ पे कोविडशील्ड जो है वैक्सीन की 300 से 400 मिलियन की खुराक खरीद सकती है, ये यहाँ पे बताई गई है। Serum Institute of India SII के प्रमुख कार्यकारी अधिकारी आदर पूनावाला ने 28 नवंबर सन 2020 को यह सूचना दी। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और वैश्विक फार्मा दिग्गज एस्ट्राजेनेका के साथ कोविड 19 वैक्सीन कोविशील्ड के लिए साझेदारी की है। Serum Institute of India SII के प्रमुख आदर पूनावाला ने यह बताया कि उनकी कंपनी जो है अगले दो सप्ताह में कोविड 19 वैक्सीन के आपातकालीन प्राधिकरण के लिए आवेदन करेगी। चलिए नेक्स्ट आगे बात करते हैं। कीथ गोम्स की लघु फिल्म शेमलेस को 93 तिरानवे एकेडमिक अवार्ड में लाइव एक्शन शॉर्ट फिल्म श्रेणी में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के तौर पर चुना गया है। तो ये एक उपलब्धि भी है हमारे भारत देश की, एक शॉर्ट फिल्म के लिए चुना गया है शेमलेस जिसका नाम है। ये भारत की आधिकारिक पुष्टि रहेगी। कीथ गोम्स के द्वारा ये इसको बनाया गया है। ये लघु फिल्म है, शॉर्ट फिल्म है। दोस्तों ये तो हमने देख लिया एक दिसंबर के दिन क्या प्रमुख घटनाएं हुई थी, कुछ आर्टिकल्स देख लिए और Current Affairs के Quiz देख लिए। मेरा नाम है ऋतुराज, आपके मेरे चैनल में स्वागत है और आपने अभी सारी चीज़ें देखी। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए और साथ ही साथ में बेल आइकन को क्लिक करिए और सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you.